नमस्कार, आजकेर एई बिशेश ओधी बेशने आपना देर जल्शागरे तरुप थेके शागोतो जानाची आमारोपोरे भार पोडेचे आजके सुन्दा है उल्लास कुशल करजी जे दुई घरानार गाई की गान अर्थद ग्वाली अर्भुंग जापूर एई शम्पक्के दूचार कॉता बोलते हैं कॉता वाले काशी रूल्टो दीके बैश काशी ते मोले गाधा है मैनेजर, प्रोफेशनल मैनेजर दा यकुन रिटायर करें तकुन तादेर उपद्दाय कुरे मैनेजमेंट कंसाल्टेंट कुरे दा है आमा के संगीत ब्यद बोले एरा आज के सुन्द वेलाए देखे शम्मानी तो करेचेन बुस्तई पाच्ची जे गायोक हीशेबे आमार में आदे बारे फूरी आएशेचे आपना देशों परिचय कोरिये दी शर्वप्रथमें श्री उल्लाष कासल करेर इनी एर गुरु गजानन राव जोशीर काचे शिकेचेन एछाडा आगरा घराना राम माराठेर काचे तालिम पेचें एर गुरु गजानन राव जोशीर संपक्क के बोलते हाए जे आमी एई डखम जन गायोक कोखनो एरागे देखी में कारण उनी और बाबा अनत मनोहर जोशीर काचे अन्तु गुआ गुआलियर फ्रुशिद्ध गायोक तार काचे गुआलियर गायोकी पेचे लेन उस्ताद बिलायत होसें खा आगरा घरानात तार काचे उनी आगरा घरानात गायोकी पेचे लेन एबों आल्लादिया खांशाइबेद छेले भुर्जी खांशाइबेद कास्तेके जोईपूर गायोकी जोईपूर गायोकी रो तालिम पेचे लेन आखी आशोरे उनी तीन ती विभिन्नो घरानार गाई की ते गान गेए छें, उनो ते आक्टाई लोग कापड बोदले बोश्चे तो उल्लास कशल करेट काचे ओ आपनारा तीन घरानार गाई की पाबेन किन्टुनी जेटा पचंद करें श्टा होलो गवालियार एबंग जारपूर तो आखों थेके मध्धान तर पज्जन तो नी गवालियार गाई बेन एबंग तार परे जारपूर और संगे प्रसिद्धो तबलावादक सुरेश तालवाल कर जीनी और पिता दत्ता तर्य तालवाल करेट काचे तबलावादकन शिकेचें एके विशेश करे आना होएचे कारून उलाज कासल करेट गाई किस्वंगे शाथ संगत करवाद मोतन एचे आर भालो कावके आमरा शारभारद वर्शे खुजे पाचीना हार्मोनी में बश्चें डॉक्टर अरविन थाट्टे आपना राविन थाट्टे why he should occasionally indulge in playing the harmonium he alone knows but we are in any case the beneficiarism एकुन आपना देर पाध्योनेर ओन उमती निये अमी जाकी चुबल्भो एक्टु शरोल हिंदी ते पाहिंदुस्ताइनी ते बोल्भो एई जनने ये खाने बेश की चुजन आचेन उपस्थित जारा बांगला भूज बेनना एबंग विशेश कोरे जारा आमार माधी के बोशे आचेन एरा अभूज बेनना और अपनारा दाया कोरे आमके उनमती दिन आमी शरोल हिंदी ते बोलगो और आजकाल तो टीवीर सीरियाले दोलो ते आपनारा मोटा मोटी शकोले हिंदी जानें आमी चेश्टा को जाते सौंस्क्रितो बहूल बाउर्दू बहूल हिंदुस्तानी ना हुआ है ग्वालियर गाईकी जो है ये सबसे पुरानी गाईकी है सबसे पुराना ख्याल घराना है क्रोनोलोजिकली आगरा इससे भी पुराना है मगर आगरे में धुरुपत धमार का चर्चा होता था ख्याल नहीं बलकि आगरे में ख्याल आया ग्वालियर से और सिर्फ आगरा नहीं सबी घराने जो हैं सब भी गौलियर के ही पेट से निखले है जिस रूप में ख्याल हम लोग को आज मिलता है जिस रूप में इसकी उमर लगभग तीन सो वरस है इससे ज़ादे नहीं लोग कहते हैं किताब में भी लिखा रहता है कि अमीर खुसरू जो हैं वो ख्याल के जनक थे अलीगर यूनिवेस्टी के मामद हबीब जो मोगल इतिहास के उपर एक बहुत बड़े अथारिटी हैं उनके पिता मामद हबीब उन्होंने लिखा है कि बहुत कुछ तजबीश करने के बाद अभी तक कोई सुबूत हमारे पास नहीं है कि अमीर खुसरू गाते ही थे कभी और ये सितार और तबला जो अमीर खुसरू के बारे में कहा जाता है ये तो इस थियरी हैस बिन कम्प्लीटली एक्स्प्लोडेट अब ख्याल के जो ये रूप है ये आप हमें बड़ी खुश लखनव में गुलाम रसूल थे उस्ताद नवाब आसफुद्द्वले के जबाने और उनके दो दामाद थे शक्कर खाँ और मक्खन खाँ और कुछ नाम उनके रहे होंगे मगर वो लोग जानते थे उनको कवाल बच्चे शक्कर खाँ और मक्खन खाँ और हाँ ये कहना बहुत जरूरी है कि गुलाम रसूल के एक बेटा थे गुलाम नवी जो मामूल ये आदमी नहीं थे वही है शोरी मिया जिन्होंने टपा इजार की हम लोग के सामने और ये पर रमपरा जो टपा का है ये पंजाब से वो लेकर आए तो उट वालों के संग्वां करने के बाद बाराल वो जो टपा था वोड़ा बहुत तेज चलता है वो उट पर बैठके गाया जा सकता है यहां पर बंगाली वो टप्पे को नहीं हासिल कर सकते अब ग्वालियर गाई क इसी क्या है इस पर दो शब्ध हमें कहना है सबसे पहले मैं आपको यह बताओं कि ग्वालियर में बंदिश्ख गाने के बाद जो विस्तार है अलाप है यह पहले था ही नहीं आपको सुनके ताजुब होगा कि विस्तार नहीं था हमारे एक नंबर गुरू हमारे सर के ऊपर और ताकमा तरुपोर चार गुरू के हाथ है सबसे पहले हैं कानन है यहां पर क्या मालवी का कानन के पिता डॉक्टर रविन लाल राए उनके किताब में मैं देखता हूँ लिखा हुआ है कि फ़याज खां साब उस्तार फ़याज खां क्यों उलाज जी आपको सुनाई दे रहा ना उस्ताद फ़याज खां और रजब ली खां दोनों कहरें उन से कि भाई यह अब्दूलकरीम क्या कर रहा है यह विस्तार करता है ख्याल में अगर विस्तार करना ही हो तो दुरूपद में नूम्तों करके विस्तार करें फि फिर ख्याल गाते थे क्योंकि गवालेयर जिसकी तालीम हुई थी पईयाज खांसाब के नाना और उनके पिता घगे खुदा बख्ष को वहां विश्तार थाई मगर बंदिश बहुत इंपोर्टन्ट है क्योंकि बंदिश मेहीं राग की कुंजी और थदरागे चाबी काटी य जब हमारे पास दोचार जो भूले वटके लड़के या लड़कियां सीखने आती हैं तो मैं उनसे कहता हूं वही एक नहीं एक एक राग के पांच-पांच-छे-चे बंदिशें लो ताकि राग के रास्ते निकल आएं तो बंदिश और बंदिश भनने का तरीका क्या होता और लए क्या होता था अब सुरेश जी आपको बंदिश का लए क्या है वो दिखाएंगे और उल्लाज जी एक कोई बंदिश गा के आपको सुनाएंगे इसको दिखाने के लिए कि बंदिश भरना किसे कहते हैं स्थाई भरना किसे कहते हैं और लए वही होता है मध्य लए य किराने में बहुत अती बिलंबित ले होता है उसमें ताल का चरित्र ताल का करेक्टर खो जाता है लहाजा आप देखिए कि ये पहले था क्या और इसी ले में फैयाज खांसाब और बल्कि चंद दिन पहले तक बड़े गुलामली खांसाब भी इसी ले में गाके आए है कि अपड़े खांसाब भी हमीर राज में एक ख्याल प्रस्तुत करूंगा जो की जुम्राताल में है स्थत्य कर चत्य के जले कि फ्यां तो की शुम्रा थे ए इव्नाए मारा तो कि अर्बर्या थे ए न रह ए आरम कि न व्यां ये-्यांगा ये विरन आयर, ये रलो हीन् येर येम मेर ये रागन आयरad kinda ये च ये रागने हैं उले ज्यूव आग अले युण आग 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 चुलाग भूद हो दे के लाग, प्टार्मार आलालाए अराः आवो शोकी गारवाई आच मेल बुले जो जो बाई गुलाई ऑ्रच में खर्बलाव यारव जो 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 जुलावण द्याव क्यों जो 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 गरब भार आखर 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 जमेर बुले जो जवाबार गुलाव बूदे लाबो गीमा लेमिया लाबो शोगी गरावा जमल गोले जोगाई का विस्तार अब पहली मैंने आप से अर्ष किया था कि राग विस्तार शुरूम ग्वालियर में था ही नहीं बाद में लोगही धीरे भाख कर वा पया उन्होंने मगर वो विस्तार वो विस्तार जो है व लागंक की के विस्तार है यानि स्वर्विस्तार नहीं स्वर्विस्तार नहीं एक किसम का हमारे गाना जो हम लोगों के इधर सुनने को मिलता है धुरूपत के अलावा जिसमें क्रम के अनुसार स्वर्विस्तार होता है जैसे मालकौस है तो उसमें गंधार मध्धम धैवत निशाद चार तो सवाल ये है कि हाथी का पूछ जितना लंबा है सून भी उतना ही लंबा होने से तो वहाथी डिखता नहीं नहीं तो ये चीज गवालियर में बहुत इंपॉर्टन समझते थे कि राग का अंग जो है उसको विस्तार में हाईलाइट करना चाहिए सुबर विस्तार नहीं वि स्वर समुहों को ले करके खेलना है ये अंग जो है ये गवालियर में बहुत पाया जाता था बड़े गुलाम अली खांसाब का पटियाला घराने में भी बहुत पाया जाता था ये इस अंग को ये अंग धीरे-धीरे ख्याल से चला जा रहा है मैं आपको जड़ा एक मिसाल के तौर से दिरिश्टान के तौर से आपको फयास खांसाब का एक मिनट कामोद से बहलवा सुना रहा हूं क्यों फयास खांसाब का जाओ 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 यह जो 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 गौलियर घनाने के जाने माने पंडित कृष्ण राव शंकर पंडित जी के राज देशी तोड़ी से कृष्ण राव शंकर पंडित का देहान्त हुआ कुछ दिन पहले 97 बरस के उमर में और यह रेकॉर्ड जो है यह उनके मरने के 7-8 बरस पहले का है और इनकी गायकी के साथ बड़े गुलामा लिक इंखाँ साथ की गायकी बहुत मिलती है जैसे आप सुनेंगे और बहलाव से कैसे ताने काई। यह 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 बादाइब के ईनकी बहुत मिलती है कि अजय मोड़ तादस बाजय वर्जाय तादस स्रीजाध होगो आवगो आप आप अगजय आप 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 सा आप नाप आप कर दो बहलवा से कैसे तान में आ जाते हैं धीरे धीरे भारी और लर्जदार तान ये आपको खुदी उल्लाज जी दिखाएंगे गाते वक्त इसके बाद दुरुत ख्याल में बहलवा का एक दिश्टान चोटा समझ दे रहा हूं ये बहुत बड़े एक उस्ताद थे रहमत खान इनके स्वरप्रयोग अब्दूलकरीम खां नकल करते थे इनका असर पड़ा भासकर बुआ के ऊपर मन्जी खां के ऊपर और बहुत वबहुत इस दिलिव बेदी को बहुते थे कि अब्दूलकरीम इसका स्वर लगाना नकल किया है मंगर एक तान इसके गले से नही निकला रह्मत खासाब रह्मत खासाब अफिम खाते थे और बाद में उनका दिमाख कुछ अजीब सा हो गया था तो एक रेकॉर्ड में यह मन में उन्होंने कोमल ध्यवद भी लगाया मगर इस भूपाली में जरा साब बहलवा का दुरुत ख्याल में बहलवा का द्रिश्टान की दे तो GTRAK ャ civil बहलवा का द्रिश्टान की रत में लवा थिए का दो में आखाला का दुरणी MA कर दिस अपिजड़ा की ऌना हना हने की दुरुत खिर में उनकाρά को अबबबबबबबब na का द्नी आखते रहन चुरुत रहन का भाश्टान की रह्मत बन Là कर दो बना पो दो बना घाल झाल वाल आख का लगाई भाल वाल वाल इस वीड़ कर दोपे खाल सुपना कर दो दो आखिए दो हो अ और बना मत दोंग कि वालियर में खासतर से इसके बाद जब तान आता था तो तान धुरुपदी लोगं कहते हैं कि वह ख्यालिया सब बेशूरे हैं क्यों कहते थे इस वज़ा से कि हमारे संगीत हमारे म्यूजिक सिस्टेम जो है वो और म्यूजिक सिस्टेम यानी चाइनीज या या यूरूपियन सिस्टेम से अलग क्यों हैं सिर्फ दो वज़ा से एक मीड और एक शूती हम एक नोट से दूसरे नोट कूद के नहीं जाते हैं पियानो हमारा इंस्टूमेंट नहीं हमारे इंस्टूमेंट है सारिंगी हम एक स्वर से दूसरे स्वर मीड के सायते के साथ जाते हैं जो की तान में होना चाहिए तो ग्वालियर के तान में है और इंटर्वल के बाद जब यह जैफूर गाई की गाएंगे तो उसमें भी आप वो उसको पाएंगे कि किस तरह से एक स्वर के साथ दूसरे सवर को जोड़ा जाता है मुड के साथ और गौालियर के शुरू में जो गौालियर के भारी लर्जदार तान होते थे उसमें शुद्ध आकार से एक हरा तान फिरते थी ये लोग और इसी के साथ साथ सपाट तान का जनम हुआ है यानि सानी दबा मगरे सा इस तरह के जो सपाट तान है ये आप समझ लीजिए कि गौालियर गाईकी के एक मुद्रा दोश है क्योंकि बहुत सारे राग हैं जिसमें सपाट तान नहीं जायस है जैसे देशी में सपाट तान नहीं हो सकता दरबारी में नहीं हो सकता मगर सपाट तान एक खास अंग बन गया है गौालियर के वज़ा से ये तो मैं आपको हमारे दो नंबर गुरू मुस्टाख हुसें खासाब का एक बिहाग में तान का नमुना दिखा रहा हूं सुना रह देशी में सुना दरबारी में तो मैं एक र्रणी По बो ओर स्ट्डान never आर ट आर लाँ झारो पो लुबब undertaken इसके बाद आता था बोल बाट जिसका एक नमूना बाकि बाद में आप लोगों को समझ में आए कि ये एक ख्याल का कितना जरूरी इंपॉर्टन्ट अंग है जो धीरे धीरे आज काल भी हम लोगों के पास है धीरे धीरे हम भी इसको आप खोड़ डाल रहे हैं तो आप जड़ा तकलीफ नहों तो वह हमीरी में थोड़ा सा बोल बाट करके दिखाएए और साथ साथ संगत करेंगे सुरेश्टी तो आपुर्ट कर देसरा थार ज्रोबर साथ साथ जड़ा तो वे देक है रहे हैएँ खम लोगों के बगार रहे थान साथ सर्के देड़ा रहे हैं więc जड़ा उय। लाबो शोची गर्वा चनल बोले चौू। चनल बोले चौबा गुदे लाबोरे मादन या लाबो लाबो शोची गर्वा चनल बोले चौू। चनल बोले चौबा गुदे लाबोरे मालन या लाबो शोची गर्वा चनल बोले चौू। चनल बोले चौबा गुदे लाबोरे मालन या लाबो शोची गर्वा चनल बोले चौू। या कर्याख कर्या से था ऊपर है के उड़ सोथा को सक्याकी है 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 महें आवन मैं बोल बात और लैकारी आपने सुना भी यह अंग अब हमको नहीं मिल रहा है ख्याल में मगर यह बहुत जरूरी एक खास अंग है ख्यालगाई की करें और इसके बाद बोलतान औरतान यही चीज ग्वालियरी आगे चलके आगरा हो जाता है तो पुराने गाईकियों में ग्वालियर सबसे पुरानी गाईकी ग्वालियर इसमें मुझे एक संपुर्न रूप ख्याल का मिलता है हमने कई बड़े बड़े उस्तादों पंडितों से पूछा कि ख्याल क्या अश्टांग है क्या तो वो कहने लगे कि स्पंदन, अंदोलन, धुरन, मुरन, मैंने कहा कि ये तो दीजादे टूल्स अब दे ट्रेड, ये तो गायक के पास होना चाहिए गाईकी के अंग कैसे हुआ मगर काफी विसलेशन करने के बाद सभी घराने के गाईकियों कि मैं अब इस तरह पे आया हूँ कि बंदिश के दो अंग है गाईकी और नाईकी, नाईकी है गुरू से जैसे आपने सीखा, उसको अपने कलपना के सहायता से जब आप हर एक पद को लेके खेलेंगे तो वह हो जाता है गाईकी उसके बाद विस्तार उसके बाद बहलवा उसके बाद बोलबाट लेकारी बोलतान और तान बोलतान गौलियर में पहले नहीं था यह आगरे घराने के देन है मगर अब सारी गाईकियां जब आजकाल के जमाने में सिंठेटिक गाईकी हैं तो एक आध घर आने के अच्छी चीज़े अगर ग्वालियर में आ गया है तो इसके बड़ी खुशी की बात है अब हम आप से आग्या चाहते हैं आप अराम से पुलाज जी का गाना सुनिये वो गाएंगे शुरू करेंगे राध पूरिया से